Hello friends, welcome to hacker Om. आज मैं एक सिंपल steam engine बनाने वाला हूं। कृपया इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। एक इस तरह का Copper pipe लेंगे जो नॉर्मल फ्रिज रिपेयरिंग के दुकान पर मिल जाता है। अब यहाँ पर कोई भी सिलेंड्रिकल वस्तु लेंगे, मैं यहाँ पर टॉर्च ले रहा हूँ। अब इस पर इस तरह रख करके इसको मोड़ देंगे। यहाँ से काट कर इसको बराबर कर दे रहे हैं। एक फोम का गोल टुकड़ा ऐसे काट लेना है। अब इसको इसमें इस साइज का छेद कर देंगे। अब इस फोम में इसको लगा दे रहे हैं। अब इसको प्लायर की मदद से मोड़ देना है ऐसे, एक नीचे की तरफ एक ऊपर की तरफ। यहाँ पर फेविकॉल या ग्लू से इसको चिपका देंगे। उसके बाद इसमें पानी भर देंगे। एक कटोरा में पानी भर देंगे। अब इसको इसमें रख देंगे। अब इस पर एक मोमबत्ती रख करके जला देंगे। इसके हीट से यह चलने लगेगा थोड़ा देर में। देखिए चलने लगा। बाहर हवा है इसलिए इसको रूम में चला करके देखेंगे। इस मोमबत्ती को जला दे रहे हैं। थोड़ा सा टाइम लेता है गर्म होने में, उसके बाद चलने लगता है।